देखो बच्चों क्वेश्चन नंबर फोर में क्या है, ये सबसे पहले कहना है इसको सिंप्लीफाई करो, फिर इसकी वैल्यू देखो, है ना। तो सबसे पहले हम लोग इसे सिंप्लीफाई कर देते हैं। Three x into four x minus five, क्या करोगे यहाँ पर, सबसे पहले तो थ्री एक्स को मल्टीप्लाई करो फोर एक्स के साथ, है ना, इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन होगा। तो देखो ये कितना हो जाएगा, थ्री एक्स थ्री फोर ज़ा बताओ ट्वेल्व, एक्स इंटू एक्स, यहाँ पे एक्स के ऊपर पावर है वन, यहाँ पे भी वन है, वन प्लस वन टू, ठीक है, क्या हो गया ट्वेल्व एक्स स्क्वायर। अब क्या करोगे, माइनस का साइन लगा दो। अब थ्री एक्स को तुम मल्टीप्लाई करो फाइव से, तो थ्री फाइव ज़ार फिफ्टीन, एक एक्स है वो लिख दो, ठीक है ना। ये तुम्हारे सिंप्लीफिकेशन के बाद आ गया। अच्छा प्लस थ्री भी है यहाँ पे, देखो बच्चों। चलो अब देखो ये कह रहे हैं, पहला है तुम्हारा इसकी वैल्यू निकालो at x is equal to three पर, मतलब मैं x की जगह मुझे थ्री पुट करना है, तो चलो थ्री रखो x की जगह, ठीक। अब देखो ट्वेल्व थ्री थ्री ज़ा नाइन, ठीक है, fifteen into three forty five plus three, ठीक है, नाइन टू ज़ार एटीन, नाइन वन ज़ा नाइन टेन, ठीक, ten minus forty five plus three, ठीक है, ये हो जाएगा थ्री, ये हो जाएगा सिक्स, ये हो जाएगा सिक्सटी सिक्स, ये आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है बच्चों, क्लियर है, आसान है ना, कुछ नहीं करना, खाली सिंप्लीफाई करो और ये वैल्यूज पुट कर दो इसमें एक्स की। अब आ जाओ तुम इसके सेकंड पार्ट पे। अब देखो सिंप्लीफिकेशन तो हमारा हो ही चुका है, है ना, यहाँ पे बस तुम्हें एक्स की वैल्यू बदलनी है। अब अभी तो मेरी एक्स की वैल्यू थी x is equal to three, अब मेरी एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, हाफ, तो एक्स की जगह हाफ रख दो, ठीक है, तो ये हो जाएगा ट्वेल्व, हाफ का स्क्वायर टू टू ज़ा फोर, ठीक है। अब ये कितना हो जाएगा, ट्वेल्व वन फिफ्टीन वन ज़ा fifteen by two plus three, four one ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ठीक है बच्चों, ये कितना आ गया यहाँ पर, थ्री आ गया, ठीक। अब देखो थ्री प्लस थ्री हो जाएगा सिक्स, ठीक, हटा लो इस थ्री को यहाँ से तुम, क्योंकि मैंने थ्री को थ्री में ऐड करा सिक्स हो गया, एलसीएम ले लो, ठीक, तो ये टू वन ज़ा टू, तो ऊपर भी टू मल्टीप्लाई करो तो ये हो जाएगा ट्वेल्व माइनस ये कितना है फिफ्टीन, ठीक है। अब देखो फिफ्टीन माइनस ट्वेल्व हो जाएगा थ्री, लेकिन नेगेटिव साइन अपॉन टू, ये आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है, आसान है। अब आ जाओ तुम इसके बी पार्ट पर।
देखो बच्चों, फोर्थ क्वेश्चन का जो बी पार्ट है वो भी वैसे ही है। क्या करना है, पहले आपको इसे सिंप्लीफाई करना है, तो पहले चलो सिंप्लीफाई कर लेते हैं। ठीक है, क्या करोगे, ए को मल्टीप्लाई करो ए स्क्वायर से, है ना, तो कितना आएगा यहाँ पे तुम्हारे पास, ये हो जाएगा, यहाँ पे पावर है वन, तो टू प्लस वन हो जाएगा थ्री। ठीक, अब ये प्लस का साइन है तो यहाँ पे तुम जो है प्लस लगा दो। ठीक है, अगला स्टेप, ए को मल्टीप्लाई करो ए से। ठीक, देखो यहाँ पे भी पावर वन, यहाँ पे भी power one, one plus one हो जाएगा टू। ठीक, यहाँ पे फिर तुम्हारे पास प्लस का साइन है तो प्लस लगा दो। ठीक, ए इंटू वन हो जाएगा ए। हमने क्या करा अभी, अब ए इंटू वन करा तो ये ए हो गया, प्लस फाइव लिख दो। ठीक है बच्चों, अब क्या करना है, पहले तुम्हें इसकी वैल्यू निकालनी है at a is equal to zero. At a is equal to zero क्या करोगे, put a is equal to zero, यहाँ पर ए की जगह ज़ीरो रख दो। चलो रख के देखो, ज़ीरो का क्यूब प्लस ज़ीरो का square plus zero plus five, zero zero zero, answer क्या आ जाएगा तुम्हारा फाइव। ठीक है, इसमें कोई मुश्किल नहीं है, बड़ी आसान सा है ना। चलो सिंप्लीफिकेशन हो चुका है। अब क्या करना है तुम्हें, बस यहाँ पे वैल्यूज चेंज करनी है। यहाँ पे तुम्हारे पास a is equal to one रखना है। ठीक है, ये हम सेकेंड वाला कर रहे हैं। वन रखो, वन का क्यूब प्लस वन का square plus one plus five, one two three plus five हो जाएगा एट। ठीक है, ठीक, आसान है ना। चलो अब आ जाओ तुम इसके थर्ड पार्ट पे। ये कह रहे हैं अब वैल्यू देखो इसकी at a is equal to minus one, तो तुम यहाँ पर ए की जगह माइनस वन रख दो, तो माइनस वन का क्यूब माइनस वन का स्क्वायर प्लस माइनस वन है ना, प्लस फाइव। तो देखो माइनस वन का क्यूब कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस वन, माइनस वन का square plus one plus minus minus one plus five, ये दोनों cancel out out, five minus one हो जाएगा फोर, ये आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, मुश्किल तो नहीं है ना, आसान है ना। अब आ जाओ इसकी क्वेश्चन नंबर फाइव पर।